जय श्री राम सभी को। आप सभी को सकट चौथ व्रत की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि आने वाली उनतीस जनवरी को सकट चौथ का व्रत है, तो आज हम उसी के महत्व और व्रत कथा के बारे में जानेंगे। सकट चौथ का महत्व। माताएं अपनी संतान के सुखी जीवन के लिए सकट चौथ का व्रत रखती हैं। व्रती महिलाएं शाम को गणेश जी की पूजा और चंद्रमा को अर्घ्य देने के बाद ही भोजन करती हैं। मान्यता है कि माघ माह की चतुर्थी के दिन ही भगवान गणेश ने अपने माता पिता की परिक्रमा कर अपनी तीव्र बुद्धि और ज्ञान का परिचय दिया था। इस व्रत को करने से संतान को अच्छा स्वास्थ्य, बुद्धि, समृद्धि में वृद्धि होती है। साथ ही इस दिन तिल का स्नान, दान, उसके सेवन और पूजा में विशेष इस्तेमाल किया जाता है। इस व्रत को सकट चौथ के अलावा sankashtichaturthi, तिलकुट, माघ चतुर्थी आदि नामों से जाना जाता है। सकट चौथ की पूजा विधि। सकट चौथ के दिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद भगवान गणेश की प्रतिमा को चौकी पर स्थापित करें। गणेश जी के साथ माँ लक्ष्मी की मूर्ति रखें। गणेश जी और माँ लक्ष्मी को रोली और अक्षत लगाएं। फिर पुष्प, दूर्वा, मोदक आदि अर्पित करें। सकट चौथ में तिल का विशेष महत्व है, इसीलिए भगवान गणेश को तिल के लड्डुओं का भोग लगाएं। ओम गण गणपतये नमः मंत्र का जाप करें। अंत में सकट चौथ की व्रत की कथा सुनें और आरती करें। रात्रि में चंद्रमा को अर्घ्य देकर सकट चौथ का व्रत संपन्न करें। कथा सुनते वक्त हाथ में थोड़े तिल और दूर्वा ले लें। कथा के पश्चात उन्हें या तो पल्ले में बांध लें या किसी कटोरी में रख लें। रात को अर्घ्य देते वक्त ये तिल और दूर्वा जो हाथ में लिए थे वो भी चंद्रदेव को अर्पण कर दें। व्रत कथा। धार्मिक ग्रंथों में बताई गई सकट चौथ व्रत कथा के अनुसार एक नगर में एक कुम्हार रहता था। एक बार उसने मिट्टी के बर्तन बनाए और आवा में डाला, लेकिन वह पके नहीं। यह देखकर कुम्हार परेशान होकर राजा के पास पहुंचा और अपनी समस्या बताई। इसके निदान के लिए राजा ने राज्य के पुरोहित को बुलाया और पुरोहित से ऐसा होने के पीछे की वजह जाननी चाहिए। इस पर पुरोहित ने कहा कि यदि रोजाना आवा लगाने से पहले गांव के एक घर से एक बच्चे की बलि दी जाए तब ये आवा रोज पकने लगेगा। राजा ने इस सलाह पर मुहर लगा दी और ऐसा करने का आदेश दे दिया। अब रोज प्रत्येक परिवार से एक बच्चे की बलि दी जाने लगी। कुछ दिनों बाद एक बुढ़िया के लड़के की बारी आई। वो अपने लड़के को बलि के लिए नहीं भेजना चाहती थी, क्योंकि वह लड़का ही बुढ़िया के बुढ़ापे का एकमात्र सहारा था। बलि के दिन सकट चौथ भी थी। इस पर बुढ़िया ने बेटे को बलि पर भेजने से पहले एक सकट की सुपारी और धूप देकर कहा, तुम भगवान गणेश का नाम लेकर आवा में बैठ जाना, सकट माता तुम्हारी रक्षा करेंगी। इसके बाद जब बुढ़िया के बेटे को आवा में बिठाया गया तो बुढ़िया अपने बेटे की रक्षा के लिए पूजा पाठ करने लगी। बुढ़िया के पूजा पाठ के प्रभाव से जिस आवा को पकने में पहले कई दिन लग जाते थे, इस बार वह एक ही रात में पक गया। और सुबह जब कुम्हार ने आवा देखा तो आंवला पक चुका था और बुढ़िया का बेटा भी सही सलामत था। यही नहीं, सकट माता की कृपा से जिन बच्चों की पहले बलि दी गई थी वो भी जीवित हो उठे। तभी से नगरवासियों ने माँ सकट की पूजा और व्रत रखना शुरू कर दिया। जैसे सकट माता ने बुढ़िया के बच्चे की रक्षा की, ऐसे ही सबके बच्चों की रक्षा करना। जय हो सकट माता की। व्रत की कहानी कभी भी अकेली नहीं कही जाती, उसके साथ में एक गणेश जी की भी कहानी कही जाती है। तो आइए अब गणेश जी की कहानी सुनते हैं। एक बुढ़िया थी, वह बहुत ही गरीब और दृष्टिहीन थी। उसके एक बेटा और बहू थे। वह बुढ़िया सदैव गणेश जी की पूजा करती थी। एक दिन गणेश जी प्रकट होकर उस बुढ़िया से बोले, बुढ़िया माँ, तू जो चाहे सो मांग ले। बुढ़िया बोली, मुझसे तो मांगना नहीं आता, कैसे और क्या मांगूं? तब गणेश जी बोले, अपने बहू बेटे से पूछकर मांग ले। तब बुढ़िया ने अपने बेटे से कहा, गणेश जी कहते हैं तू मांग ले, बता मैं क्या मांगूं? पुत्र ने कहा, माँ तू धन मांग ले। बहू से पूछा तो बहू ने कहा, नाती मांग ले। तब बुढ़िया ने सोचा कि ये तो अपने अपने मतलब की बात कह रहे हैं। अतः उस बुढ़िया ने पड़ोसिनों से पूछा तो उन्होंने कहा, बुढ़िया तू तो थोड़े दिन जिएगी, क्यों तू धन मांगे और क्यों नाती मांगे? तू तो अपने आंखों की रोशनी मांग ले, जिससे तेरी जिंदगी आराम से कट जाए। जब अगले दिन गणेश जी आए तो बुढ़िया बोली, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मुझे नौ करोड़ की माया दें, निरोगी काया दें, अमर सुहाग दें, आंखों की रोशनी दें, नाती दें, पोता दें और सब परिवार को सुख दें और अंत में मोक्ष दें। यह सुनकर गणेश जी बोले, बुढ़िया माँ, तूने तो हमें ठग लिया, फिर भी जो कुछ तूने मांगा है वचन के अनुसार तुझे सब मिलेगा। और यह कहकर गणेश जी अंतर्ध्यान हो गए। उधर बुढ़िया ने जो कुछ मांगा वह सब कुछ मिल गया। हे गणेश जी महाराज, जैसे तुमने उस बुढ़िया माँ को सब कुछ दिया, वैसे ही सब कुछ सबको देना। कहानी सुनने वालों की, कहानी कहने वालों की और ओंकारा भरने वालों का सबका भला करना। जय हो सकट माता की, जय हो गणेश जी भगवान की। आशा है आप लोगों को मेरे द्वारा दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।